खबर लखनव से है जहाँ बीजेपी प्रदादिकारियों की बैठक है और थोड़ी देर में इंद्रा गांधी प्रतिष्ठान में ये बैठक होगी प्रदेश कारिस्मेथी के एजेंडो पर यहाँ पे महर लग सकती है चर्चा हो सकती है प्रदेश अध्यक्ष भुपेंद्र सिंग चौधरी सत्र को संबोधित करेंगे और संगठन के आगामी कारे योजना भी पेश की जाएंगे तो लखनव में बीजेपी प्रदादिकारियों की बैठक है और थोड़ी देर में इंद्रा गांधी प्रतिष्ठान में ये बैठक होगी प्रदेश कारे समिती के अजन्डे पर महर लग सकती है और प्रदेश अध्यक्ष भुपेंद्र चौधरी सत्र को संबोधित करेंगे और संगठंग के आगामी कारे योजना यहां पेश की जाए लखनव में भारती जन्ताबार्टी के प्रतादिकारियों की ये बैठक है और कुछी देर में ये बैठक शुरू होगी इस बैठक में कई मुद्दों को लेकर मन्थन होगा समिक्षा होगी रणनीती बनाई जाएगी प्रदेश कारे समिती के अजन्डे पर महर लग सकती है और प्रदेश अध्यक्ष बुपेंदर चौधरी सत्र को संबोधित करेंगे तो भारती जन्ता पार्टी पूरी तरह से अक्टिव है चुनाव में 24 से पहले निकाई चुनाव से पहले बैठको का दोर जारी है समिक्षाएं की जारी है रणनीती बनाई जारी है और आगे किस तरीके से इस चुनाव को जीता जाए उसको लेकर मन्थन जारी है तो कुछी देर में ये बैठक होगी और संगठन के आगामी कारे योजना इसमें पेश किये जाएंगे तो लखनव में बीजेपी पदा दिकारियों की ये बैठक है और कुछी देर में इंदीरा गांधी प्रतिष्ठान में ये बैठक शुरू होगी और प्रदेश कारी समिती के अजन्डे पर महर लग सकती है इसके वाज़ पेही जानकारी के साथ लखने में उससे हमारे सिद्दादा था इसके वाज़ पेही कुछी दिर में बैठक शुरू होने वाली है। क्या कुछ जानकारी इससे लेकर? जो परिवर्तन होते हैं उन परिवर्तन को लेकर बहुत सारी चीजों को लेकर इस बैठक में मन्थन होगा क्योंकि महात्वपूर्ण इसलिए है कल बीजेपी प्रदेस कारे समित की बैठक है और बीजेपी प्रदेस कारे समित की बैठक में कई महात्वपूर्ण इसलिए होगे खास तोर पर उत्तर प्रदेस में होने वाले जो आगामी निकाय चुनाओ है उनको लेकर पार्टी की रन नीती और नीती क्या होगी किस नीती पर भरती जनता पार्टी के नेता मैडान में उतरेंगे दूसरा बड़ा विश्य होगा कि किस तरीके से भारती जंता पार्टी जो विपक्च सवाल उठा रहा है उनके जवाब दिये जाए तीसरा बड़ा बुद्धा होगा कि जो उत्तर प्रदेश भारती जंता पार्टी ने चुनावी वायदे किये थे चाहे वो प्रदेश के सरकार के रहे हों या पिर केन सरकार के उननपर कितना काम हुआ है और कितना काम अभी बाकी है सात में दो हजार चॉबिस से पहले क्या रणनीती है खास तौर पर पार्टी में प्रदेशतर के जो पदादिकारी है उनमें बड़े पैमाने पर परिवर्टन होना है क्योंकि कई बीजेपी के प्रदेश उपाद्यक्च और महामंत्री अब उत्तर प्रदेश सरकार में कैबिनेट मंत्री बन चुके हैं चाहे वो एके सर्मा हो चाहे वो जेपियस राठावर हो चाहे वो नरेंदर कस्यप हो या दया संकर सिंग जैसे चेहरे हो जो की उत्तर प्रदेश सरकार में मंत्री भी हैं और संगठन में भी उनके प्रदेश उपाद्यक्च और महामंत्री यों के पद भी हैं पार्टी अपने एजंडे सेट करेगी उत्तर प्रदेस जो यूनिट है भारती जंता पार्टी की वो इन चीजों को देखेगी कि कैसे जो प्रदेस समिती की बैठक है उसमें इन मुद्दों को रखा जाए, किनकिन मुद्दों पर चरचा की जाए चुकि प्रदेश कारसमित की बैठक में कई अलग-अलग सेसन्स होंगे जिसमें अलग-अलग सामाजिक, राजन्यतिक और सार्थिसाथ आर्थिक के साथ ही बीजेपी के रननीतिक جो सेसन्स हैं वो आयुजित किये जाएंगे उन सेशन से पहले एक PREE बैठक है जिसमें किस तरीके से इनको आयोजित किया जाना है कौन-कौन से पदाधिकारियों के पास क्या जिम्मेदारी होगी प्रदेश कारेसमित में जब मन्थन हो रहा होगा किस पदाधिकारी की तरफ से कौन सा विसे रखा जाएगा इन बहुत सारे विसेयों को लेकर ये एक पूर बैठक है जिसमें कहीं न कहीं ये सारे जंडेता हैं किये जाएंगे जिनको कल प्रदेश कारिसमित की बैठक में रखा रहना है कुल मिला के देखा जाए तो ऐसके बाद पर भारती जंता पार्टी पूरी तरह से एक्टिव है जाए निकाय चुनाब हो या लोगसाबा चुनाब हो और हम देख रहे हैं कहीं मन्थन हो रहा है कहीं बैठके हो रही है कहीं समिक्षाए हो रही है और कहीं पर लोगों को जिम् पार्टी में जुड़े रहे हैं उनको संगठन में पद दिया जाए क्योंकि बीजेपी में एक नियम चलता है एक वेक्ती एक पद चुकि कई ऐसे पद भी हैं जैसा कि मैंने पहले भी बताया कि वो उत्तर प्रदे सरकार में मंतरी बन चुके हैं तो सीधे तोर पर उनको संग 2019 जैसी जीत दिला सकते हूं तो यह बहुत सारे मुद्धे होंगे जिनकों लेकर कारसमीति में चर्चा होनी है उससे पहले यह एक तैयारी बठक है जिसमें इन सारे विश्यों को लेकर ठीक है आप नजर बनाए रखिए मैं आपसे फिर जानकारी रहूंगा फिलाल शुक्र के इसमाम जानकारी के लिए